नमस्कार, MNS NEWS LIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम खबरें। महिला से दुष्कर्म, बनाई अश्लील वीडियो। अखिलेश यादव का योगी सरकार पर हमला, इश्क छुपाए नहीं छुपता। आखिरकार ऋषभ पंत से मिलने पहुंची गई उर्वशी रौतेला, शेयर की पिक्चर। आइए देखते हैं खबरें विस्तार। महिला से दुष्कर्म, बनाई अश्लील वीडियो। असमौली थाना क्षेत्र में घर में घुसकर युवक ने महिला के साथ दुष्कर्म किया और अश्लील वीडियो बना ली। आरोपी ने घटना के बारे में किसी को बताने पर वीडियो वायरल करने की धमकी दी। पीड़िता ने मुकदमा दर्ज कराया है। थानाध्यक्ष क्षेत्र के एक गांव निवासी महिला को पड़ोस में रहने वाले युवक ने घर में अकेली पाकर बुरी नीयत से दबोच लिया। जी हाँ, आरोपी ने महिला के साथ दुष्कर्म किया और अश्लील वीडियो बना ली। आरोपी ने घटना के बारे में किसी को बताने पर अश्लील वीडियो वायरल करने की धमकी दी। पीड़िता ने परिजनों को मामले की जानकारी दी। परिजन पीड़िता को थाने ले जाकर पहुंचे और मुकदमा दर्ज कराया। थानाध्यक्ष संजय कुमार ने बताया कि गांव गरवारा निवासी रवि जाटव के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। अखिलेश यादव का योगी सरकार पर हमला, बोले जीरो ही रहेंगे इन्वेस्टर्स समिट के नतीजे। जी हाँ, 2023 समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि प्रदेश में भाजपा सरकार पूंजी निवेश लाने के लिए इन्वेस्ट सम्मेलन के नाम पर सिर्फ शोर मचाने का काम कर रही है। इसके नतीजे जीरो ही आना है। इससे पहले जो इन्वेस्टर्स समिट हुए उसका रिजल्ट कार्ड कहाँ है। यूपी की हालात देखकर कोई भी उद्योगपति व्यापारी निवेश को तैयार नहीं। अखिलेश पिछली बार भी भाजपा सरकार ने इसी तरह से जोर शोर के साथ इन्वेस्टर समिट किया था और लाखों करोड़ के एमओयू होने का दावा किया था, लेकिन जमीन पर कोई निर्देश नहीं दिखाई दिया था। अखिलेश ने कहा कि मुख्यमंत्री स्वयं मुंबई में उद्योगपतियों को उत्तर प्रदेश में लाने के लिए लाने के लिए को मनाने गए हैं। प्रदेश की हालत देखकर यहाँ कोई भी उद्योगपति और व्यापारी निवेश को तैयार नहीं है। पूंजी निवेशियों के मामले में भाजपा सरकार हवा में ही लाठियां भा, भांजती नजर आ रही है। छह वर्ष में उद्योग औद्योगिक नीति ही स्पष्ट नहीं कर पाई योगी सरकार। सरकार की गलत नीतियों से यूपी विकास में मामले की लगातार पिछड़ता जा रहा है। सपा मुखियों ने कहा कि पूंजी निवेश के लिए देश और दुनिया में अपने मंत्रिमंडल के साथ भड़क रहे मुख्यमंत्री अपनी सरकार के छह वर्षों के कार्यालय में औद्योगिक नीति को ही नहीं स्पष्ट कर पाए। औद्योगिकी को यहां आने पर क्या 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 सुविधाएं मिलेगी, इस पर जवाब जमा खर्च हो रहा है। व्यापारियों की समस्याओं के समाधान की दिशा में कुछ भी कार्रवाई नहीं होती है। योगी सरकार में नौ माह के मुख्तार अंसारी सहित दस माफियों को सुनवाई गई सजा, बासठ के खिलाफ कार्रवाई जारी।
सपा अध्यक्ष बोले, पिछली समिट में कितना हुआ निवेश, जवाब दे सरकार। भाजपा सरकार कई बार मांग करने के बाद भी नहीं बता पाई कि उसकी सरकार में अब तक कितना पूंजी निवेश हुआ और कहां-कहां फैक्ट्रियां और कंपनियां लगी, कितने लोगों को नौकरी और रोजगार मिला। अब जनता जागरूक हो गई है। दिखावटी निवेश में उत्तर प्रदेश का विकास नहीं होगा। कागज पर छपी मोमबत्ती दिखाने से उजाला नहीं होता है। इश्क छुपाना नहीं छुपता, आखिरकार ऋषभ पंत से मिलने पहुंच ही गई उर्वशी रौतेला, शेयर की पिक्चर्स। भारतीय टीम के मशहूर क्रिकेटर ऋषभ पंत की हालत अभी भी नाजुक बनी हुई है। दरअसल हाल ही में ऋषभ पंत को बेहतर ट्रीटमेंट के लिए मुंबई के कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया है। जी हाँ, जहां ऋषभ पंत को और भी बेहतर इलाज मिल सके और उनकी हालत में जल्द से जल्द सुधार आ सके। वहीं ऋषभ पंत की एक्सीडेंट की खबर मिलते ही उनके चाहने वाले सहित सभी लोग लगातार उनकी सलामती की दुआ मांग रहे हैं। ऐसे में ऋषभ पंत की सलामती की दुआ मांगने वाली एक शख्स बॉलीवुड की जानी मानी अभिनेत्री उर्वशी रौतेला भी है। जी हाँ, जहां एक्ट्रेस ने जब से ऋषभ पंत के एक्सीडेंट की खबर सुनी है तब से लगातार ऋषभ पंत की सलामती की दुआ मांगती जा रही है। इतना ही नहीं, उर्वशी की मां मीरा सिंह रौतेला ने भी ऋषभ पंत के जल्द ठीक होने की कामना की है। मौजूदा समय में ऋषभ पंत का इलाज मुंबई के कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी हॉस्पिटल में जारी है। अब भला इस मौके पर उर्वशी रौतेला सुर्खियां बटोरने से कैसे पीछे रह सकती है। दरअसल गुरुवार को उर्वशी रौतेला ने इसी हॉस्पिटल की तस्वीर अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम हैंडल पर स्टोरी में शेयर किया है, जिसमें ऋषभ पंत का इलाज चल रहा है। ऐसे में अब सोशल मीडिया पर यह बन बज बन गया है कि क्या उर्वशी रौतेला ऋषभ पंत से मिलने के लिए हॉस्पिटल पहुंची है। साथ ही तमाम यूजर्स इसके चलते उर्वशी रौतेला को ट्रोल कर रहे हैं। उर्वशी रौतेला के स्टोरी अपलोड करने के साथ ही लगातार अब एक्ट्रेस को ट्रोल किया जा रहा है। जहां उर्वशी को ट्रोल करते हुए एक यूजर ने लिखा है कि ये लड़की पागल है क्या, तो वहीं एक यूजर ने लिखा है कि फेम कमाने का क्या घटिया तरीका है, मालूम है कि वो एक बड़े हादसे से गुजर रहे हैं, ये अब मनोरंजन का जरिया नहीं है बल्कि मानसिक उत्पीड़न का मामला है। अगर आपको लगता है कि ये बिल्कुल बीमार है और उर्वशी रौतेला अंत में इसके लिए बाहर बुलाए जाने की ज़रूरत है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV apps download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाईकोक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हो। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हो W W dot M N S news dot com पर। फिलहाल वक्त तो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS पर। नमस्कार।
ये है MNS NEWS नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.